नमस्कार, स्वागत है आप सभी का YouTube channel Math in Hindi में। इस वीडियो में हम हरियाणा सरकार की सभी योजनाओं के बारे में पढ़ेंगे जो कि आने वाले सभी हरियाणा गवर्नमेंट के एग्जाम के लिए इम्पोर्टेंट रहेंगी। तो चलिए शुरुआत करते हैं वीडियो की। और सबसे पहले आयुष्मान भारत योजना जो कि हरियाणा में शुरू की गई है 23 सितंबर 2018 को। नेक्स्ट है जागृति योजना जो कि महिलाओं के लिए है और जिसकी शुरुआत की गई थी 7 सितंबर 2018 को। नेक्स्ट योजना है पौधागिरी अभियान जो कि शुरू किया गया था 15 जुलाई 2018 को। नेक्स्ट गोवर्धन योजना जो कि 30 अप्रैल 2018 को इसकी शुरुआत की गई है। नेक्स्ट जो योजना है वो है हर महीने 500 यानी 500 रुपये की जो सहायता की जाएगी टीबी रोगियों के लिए, और इस योजना की शुरुआत की गई थी 1 अप्रैल 2018 से। नेक्स्ट है हरियाणा परिवर्तन योजना जो कि 21 फरवरी 2018 से शुरू की गई है। नेक्स्ट अंत्योदय आहार योजना जो कि शुरुआत की गई है 15 फरवरी 2018 से। नेक्स्ट संत गुरु रविदास सहायता योजना जो कि 4 फरवरी 2018 को शुरू की गई है। सभी योजनाओं की आपको तारीख ध्यान में रखनी है क्योंकि जो भी हरियाणा गवर्नमेंट का एग्जाम होगा उसमें आपसे योजना शुरू की गई है उस तारीख के बारे में पूछा जाएगा। तो नेक्स्ट सेवन स्टार विलेज योजना जो कि 26 जनवरी 2018 को शुरू की गई है। नेक्स्ट भावांतर भरपाई योजना जो कि किसानों के लिए है और इसकी जो शुरुआत है वो 30 दिसंबर 2017 को की गई है। नेक्स्ट सुभर ज्योत्सना पेंशन योजना जो कि 1 नवंबर यानी हरियाणा दिवस 2017 को इसकी शुरुआत की गई थी। नेक्स्ट जीएसटी लागू जो हरियाणा में किया गया है वो 1 जुलाई 2017 को, तो ध्यान में रखना है। नेक्स्ट ऑपरेशन दुर्गा जो कि 13 अप्रैल 2017 को शुरू किया गया था। तीर्थ दर्शन योजना की शुरुआत 6 मार्च 2017 को की गई है। हरियाणा सक्षम योजना जो कि 2016 में हरियाणा दिवस के दिन यानी 1 नवंबर 2016 को हरियाणा सक्षम योजना की शुरुआत की गई थी। नेक्स्ट उज्ज्वला योजना जो कि 10 अक्टूबर 2016 को इसकी शुरुआत की गई थी।
नेक्स्ट, पहला अनाज बैंक जो कि शुरू किया गया था 17 अप्रैल 2016 को। नेक्स्ट, महिला पुलिस थाने और इसकी शुरुआत की गई थी 29 अगस्त 2015 को। सभी तारीख इंपॉर्टेंट रहेंगी, बारी बारी से एग्जाम में पूछी जा रही हैं। और अभी जो 2018 की लेटेस्ट जो भी योजनाएं गवर्नमेंट के द्वारा लागू की गई हैं वो भी आप ध्यान में रखोगे, जो हमने इसी वीडियो में स्टार्टिंग में डिस्कस की है। आने वाले सभी एग्जाम में इनमें से एक क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा। नेक्स्ट, थारी पेंशन थारे पास योजना, और इस योजना को जो शुरू किया गया था वो 4 अगस्त 2015 को। नेक्स्ट, बेटी का सलाम राष्ट्र के नाम, ये भी सेम थारी पेंशन थारे पास योजना और उसी दिन ही बेटी का सलाम राष्ट्र के नाम यानी 4 अगस्त को इस योजना को भी या इस अभियान को जिसके तहत बेटी कोई भी गांव में जो सबसे ज़्यादा पढ़ी लिखी लड़की है उससे जो ध्वजारोहण करवाया जाता है इस अभियान के तहत। नेक्स्ट, हर घर हरियाली योजना जिसकी शुरुआत 15 जुलाई 2015 को की गई थी। नेक्स्ट, हरियाणा कौशल विकास मिशन जिसकी शुरुआत 14 जुलाई 2015 को की गई है। नेक्स्ट, हमारा गांव जगमग गांव और इसकी शुरुआत 1 जुलाई 2015 को की गई है। नेक्स्ट, अटल पेंशन योजना और इस योजना की शुरुआत 8 मई 2015, 8 मई 2015 को तीन योजनाएं लागू की गई थी। अटल पेंशन योजना, प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना और प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना। तीनों की एक ही तारीख है 8 मई 2015 और बारी बारी से इनके बारे में पूछा गया है तो ध्यान में रखोगे। नेक्स्ट, कुंडली मानेसर पलवल एक्सप्रेस वे परियोजना, ये बहुत पुरानी परियोजना थी जो बीच में अटकी हुई थी और अभी इसको शुरू किया गया है, तो ये काफ़ी चर्चा में पूछा जा सकता है कि इसकी जो लेटेस्ट परियोजना बनाई गई थी वो कब, तो आंसर होगा 24 अप्रैल 2015 को। नेक्स्ट, मिशन इंद्रधनुष जो कि एक टीकाकरण योजना है जिसमें से जो सभी सात आवश्यक इंजेक्शन होते हैं वो फ्री जो आ, सरकारी हॉस्पिटल है वहाँ पर लगाए जाते हैं और इस मिशन इंद्रधनुष की जो शुरुआत है वो 7 अप्रैल 2015 को। काफ़ी बार ये योजना एग्जाम में पूछी गई है। आपकी बेटी हमारी बेटी योजना काफ़ी इंपॉर्टेंट है जो 8 मार्च महिला दिवस के दिन इसकी शुरुआत की गई थी। नेक्स्ट, सुकन्या समृद्धि योजना और बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना, दोनों ही योजनाएं 22 जनवरी 2015 को शुरू की गई हैं। ध्यान में रखोगे ऊपर जो आपकी बेटी हमारी बेटी योजना है वो 8 मार्च को है और सुकन्या समृद्धि व बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना 22 जनवरी, ये तीनों एक ही वर्ष पर तारीख दोनों की अलग अलग हैं, तो ये आपकी बेटी हमारी बेटी योजना रहेगी। और अगर आपसे बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ या सुकन्या समृद्धि योजना पूछी जाए तो आपका आंसर रहेगा 22 जनवरी। तीनों क्वेश्चन काफी बार एग्जाम में पूछे गए हैं। सीएम विंडो, जो शिकायत आप सीधा सीधा सीएम विंडो में कर सकते हो, उसकी शुरुआत 25 दिसंबर 25 दिसंबर को सुशासन दिवस होता है और 25 दिसंबर 2014 से इस जो भी योजना या प्रोग्राम है या जो भी अभियान चलाया गया है, इसकी शुरुआत की गई थी 25 दिसंबर 2014 को। नेक्स्ट, स्वच्छ हरियाणा स्वच्छ भारत अभियान की शुरुआत 1 नवंबर यानी हरियाणा दिवस के दिन 2014 को की गई है। नेक्स्ट, नई खेल नीति है जो हरियाणा में 15 अगस्त 2008 को लागू की गई थी। मनरेगा की जो शुरुआत थी वो हरियाणा में हुई थी 2 फरवरी 2016 को और मनरेगा का संपूर्ण हरियाणा में जो विस्तार किया गया था वो 1 अप्रैल 2008 को, दो वर्षों के बाद। तो ध्यान रखोगे, शुरुआत में जब इसको लागू किया गया था 2 फरवरी, तो ये पूरे हरियाणा में लागू नहीं था, कुछ एरिया थे जहां पर ये योजना थी वो शुरुआत की गई थी और पूरे हरियाणा में ये क्वेश्चन पूछा गया है। तो 1 अप्रैल 2008 को संपूर्ण हरियाणा में इसका विस्तार किया गया था। नेक्स्ट, बालिका वर्ष के रूप में काफी बार क्वेश्चन पूछा गया कि हरियाणा में बालिका वर्ष के रूप में कौन सा वर्ष मनाया जाता है, तो 2006 आपका आंसर रहेगा। नेक्स्ट, राजीव गांधी परिवार बीमा योजना की शुरुआत 1 अप्रैल 2006 में की गई थी। लाडली योजना 20 अगस्त 2005 को शुरू की गई थी। बेरोजगारी भत्ता योजना जिसकी शुरुआत 1 नवंबर 2004 को की गई थी। तो तारीख आप ध्यान रखोगे, एक क्वेश्चन इसमें से आपको एग्जाम में पूछा जाएगा। नेक्स्ट, वंदे मातरम योजना जो कि 9 फरवरी 2004 को शुरू की गई थी। नेक्स्ट, देवी रक्षक योजना 2 अक्टूबर 2003 को। ये एग्जाम में दोनों क्वेश्चन पूछे गए हैं कि देवी रक्षक योजना कब शुरू की गई थी। और नेक्स्ट है देवी रूपक योजना जिसकी शुरुआत 25 सितंबर 2002 को की गई थी। तो ये लगभग 45 से 50 इंपॉर्टेंट योजनाएं हैं जो कि सभी हरियाणा गवर्नमेंट का कोई भी एग्जाम हो उसमें एक क्वेश्चन इसमें से जरूर पूछा जाता है। तो आप इसको दोबारा से एक बार रिपीट करिए, बारी बारी से इस चीज़ को देखिए या इसको लिखकर आप इसको रिवाइज कीजिए, क्योंकि इसमें से एक क्वेश्चन जरूर पूछा जाएगा। उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आपको काफ़ी हेल्प करेगा एग्ज़ाम की तैयारी के लिए। आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। यहाँ पर आपको हरियाणा गवर्नमेंट के एग्ज़ाम से जुड़े हुए क्वेश्चन लगातार मिलते रहेंगे और आप लोग जो इस चैनल के साथ लगातार जुड़े हुए हो उसके लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।